चिंटू ने एक आयताकार यानी कि रेक्टेंगुलर मेज बनाई है, जिसका परिमाप यानी कि perimeter 20 मीटर और क्षेत्रफल यानी कि एरिया 24 वर्ग मीटर है। मेज की लंबाई चौड़ाई से अधिक है। मेज की लंबाई और चौड़ाई पता कीजिए। लंबाई और चौड़ाई पूर्ण संख्याएँ यानी कि होल नंबर्स हैं। हम इस मेज का चित्र बना लेते हैं। इसकी लंबाई चौड़ाई से अधिक है, तो ये मेज कुछ इस प्रकार दिखाई देगी। ये आयाम यानी कि Dimension इसकी लंबाई है और ये आयाम भी लंबाई है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी इसकी लंबाई है। और ये दिखाने के लिए कि ये दोनों लंबाइयाँ समान हैं, हम यहाँ भी लंबाई लिख लेते हैं। और इसके बाद ये आयाम चौड़ाई यानी कि विड्थ है, तो ये चौड़ाई है और ये भी चौड़ाई ही है। ये एक आयत यानी कि रेक्टेंगल है, इसलिए ये दोनों भुजाएँ भी समान होंगी। यहाँ बताया गया है कि परिमाप यानी कि perimeter 20 मीटर है, जिसका मतलब है कि चौड़ाई जमा चौड़ाई जमा लंबाई जमा लंबाई को जोड़ने पर 20 आता है। और यह भी बताया गया है कि क्षेत्रफल यानी कि एरिया 24 वर्ग मीटर है और इसका मतलब है कि चौड़ाई को लंबाई से गुणा करने पर 24 आता है। तो हम इसे यहाँ लिख लेते हैं, चौड़ाई गुणा लंबाई बराबर 24। हम इस प्रश्न को कई तरीकों से हल कर सकते हैं और जब आप बीजगणित यानी कि अलजेब्रा सीखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हम इस प्रश्न को बीजगणितीय तरीके से हल कर सकते हैं, लेकिन अभी हम इसका प्रयोग नहीं करेंगे। प्रश्न में बताया गया है कि लंबाई और चौड़ाई पूर्ण संख्याएँ यानी कि होल नंबर्स हैं, इसलिए हमें कुछ संख्याओं का प्रयोग करके देखना चाहिए, क्योंकि हम जानते हैं कि चौड़ाई गुणा लंबाई 24 है। इसलिए हम उन सभी पूर्ण संख्याओं का प्रयोग करेंगे जिन्हें आपस में गुणा करने पर 24 आता है, यानी कि हमें 24 के गुणनखंड यानी कि फैक्टर्स पता करने हैं और फिर ये पता लगाना है कि इनमें से कौन सी संख्याएँ परिमाप यानी कि perimeter की शर्तों को पूरा करती हैं। यानी कि अगर हम चौड़ाई जमा चौड़ाई जमा लंबाई जमा लंबाई करें तो परिमाप 20 आना चाहिए। आइए इन संख्याओं को पता करने की कोशिश करें। इसके लिए हम यहाँ दो स्तंभ यानी कि कॉलम्स बना लेते हैं। एक स्तंभ को हम चौड़ाई कहेंगे और दूसरे स्तंभ को लंबाई कहेंगे और फिर अगले स्तंभ में परिमाप लिख लेते हैं और इससे अगले स्तंभ में क्षेत्रफल यानी कि एरिया लिख लेते हैं। अब मैं यहाँ तालिका यानी कि टेबल बना रहा हूँ, तो ये तालिका है और अब हम अलग-अलग संख्याओं का प्रयोग करेंगे।
हमें यह ध्यान रखना है कि हम जिन संख्याओं का भी प्रयोग करें उनका क्षेत्रफल यानी कि एरिया 24 वर्ग मीटर आए। तो अब हम 24 के गुणनखंड यानी कि फैक्टर पता कर लेते हैं। एक और 24 24 के गुणनखंड हैं, तो ये चौड़ाई एक हो सकती है और लंबाई 24 हो सकती है। एक गुणा चौबीस हुए 24, क्योंकि प्रश्न में बताया गया है कि मेज की लंबाई चौड़ाई से अधिक है, इसलिए हम लंबाई में बड़ी संख्या लिखेंगे। तो एक गुणा चौबीस हुए चौबीस, लेकिन एक जमा एक जमा चौबीस जमा चौबीस कितने हुए? ये हो जाएगा दो जमा अड़तालीस यानी कि पचास। ये परिमाप यानी कि perimeter की शर्तों को पूरा नहीं करता, क्योंकि हमें परिमाप 20 चाहिए, इसलिए हम इसे काट देते हैं। ये परिमाप आवश्यक परिमाप के बराबर नहीं है। तो अब 24 के अन्य गुणनखंड पता कर लेते हैं। 2 और 12 भी 24 के गुणनखंड हैं। 2 गुणा बारह चौबीस होते हैं, लेकिन 2 जमा दो जमा बारह जमा बारह कितने हुए? ये हो जाएगा चार जमा चौबीस यानी कि अट्ठाईस। ये परिमाप भी आवश्यक परिमाप की शर्तों को पूरा नहीं करता, इसलिए हम इसे भी काट देते हैं। तीन और आठ भी चौबीस के गुणनखंड हैं। तीन गुणा आठ हुए चौबीस और तीन जमा तीन जमा आठ जमा आठ हुए बाईस। यह परिमाप यानी कि perimeter आवश्यक परिमाप के काफी करीब है, लेकिन बीस के बराबर नहीं है, इसलिए यह भी सही नहीं है। चार और छह भी चौबीस के गुणनखंड हैं। चार गुणा छह हुए चौबीस और चार जमा चार जमा छह जमा छह कितने हुए? ये हो जाएगा आठ जमा बारह यानी कि बीस, जो कि निश्चित रूप से बीस के बराबर है, इसलिए ये सही है। तो इस प्रकार मेज की चौड़ाई है चार मीटर और लंबाई है छह मीटर।